नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। झारखंड में सोरेन सरकार पर लगातार भारतीय जनता पार्टी तीखे तेवर दिखा रही है और ये कह रही है कि सोरेन को परिवार समेत, यानी जिसमें शिबू सोरेन, बसंत सोरेन और सीता सोरेन को भी जोड़ा जा रहा है, उन पर आपराधिक मामले जो संपत्ति से जुड़े खनन मामले थे उनको जोड़कर कह रहे हैं कि इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। राजभवन की चुप्पी से यह मामला और गंभीर हो चला है। खुद हेमंत सोरेन, ramesh bais जो कि राज्यपाल है झारखंड के, उनसे मुलाकात करके जो चुनाव आयोग का मंतव्य पत्र था वो मांगने की कोशिश करे, उसकी कॉपी मांगने की कोशिश करे, ताकि जनता के बीच जाए मैसेज कि उनकी सरकार इतनी खतरे में नहीं है, उनकी विधायकी इतनी खतरे में नहीं है। उधर केश कांड में फंसे तीनों विधायकों की विधायकी पर आंच आती नजर आ रही है। इस बीच हेमंत सोरेन ने साफ कह दिया था ramesh bais के खिलाफ कि वो चाहें तो चुनाव आयोग का पत्र जनता के बीच साझा कर सकते हैं और अगर ना चाहें तो नहीं कर सकते। ये सारे मामले उन्हीं के हाथ में हैं, लेकिन वो खुद से कुछ करते नजर नहीं आ रहे हैं। राजभवन की चुप्पी सचमुच परेशान कर रही है। इस मामले पर एक जानकारी आपको देते हैं आर्टिकल के जरिए कि राजभवन की चुप्पी कैसे रातों की नींद उड़ा रखी है इस समय हेमंत सोरेन की। हेमंत सोरेन खुश बहुत हैं क्योंकि उनके साथ विश्वास मत था, अटक गई है उनकी सांसें हेमंत सोरेन की सदस्यता पर। राज्यपाल अब भी खामोश, राजभवन पर प्रेशर पॉलिटिक्स, क्या सचमुच ये सच है? राजनीतिक गलियारों में चर्चा है कि मुख्यमंत्री द्वारा स्वयं राज्यपाल से मुलाकात कर भ्रम की स्थिति दूर किए जाने के अनुरोध के बावजूद भी राजभवन इस मामले को अधिक दिनों तक नहीं लटका सकता, लेकिन अब भी लटका हुआ है मामला। लगातार यहां पर खबरें आ रही हैं कि राजभवन की तरफ से कोई बयान सामने नहीं आया। राजभवन में जो मुलाकात थी उसका पत्र यहां पर सौंपा था और कहा कि पत्र सौंपा जिससे इस भ्रम की स्थिति में भाजपा द्वारा किए जा रहे अनैतिक प्रयास से उसे रोका जाए, लेकिन पूर्व की तरह अभी भी इस मामले में राजभवन चुप है और जानकारी है कि किस तरीके से गतिविधि नहीं हो रही। अभी तक ये उम्मीद की जा रही थी कि प्राप्त मंतव्य के आधार पर राज्यपाल हेमंत की सदस्यता रद्द करने का निर्णय लेकर अपना आदेश आयोग को भेज देंगे। आयोग द्वारा इस संबंध में अंतिम अधिसूचना जारी की जाएगी, लेकिन अभी तक इस मामले पर राजभवन की चुप्पी नहीं यहां पर टूटती नहीं नजर आई। अब मुख्यमंत्री द्वारा राज्यपाल द्वारा लिए गए निर्णय कहीं ना कहीं निर्णय लिए जाने से पहले सुनवाई का अवसर दिए जाने की मांग किए जाने से एक बार फिर सभी की नजरें राजभवन की ओर टिक गई हैं। राज्यपाल मुख्यमंत्री को यह अवसर प्रदान करने करते हैं या नहीं, फिलहाल इस मामले में निर्णय राजभवन को ही लेना है, ये बातें लगातार कही जा रही है। हेमंत सोरेन, शिबू सोरेन, बसंत सोरेन, तीनों पर ही मामला फंसा हुआ है। तीनों ही यहां पर कह सकते हैं एक शिबू सोरेन हाई कोर्ट की वजह से फंसे हुए हैं और बसंत सोरेन भी मामला राजभवन पहुंच चुका, चुनाव आयोग ने उनका भी पत्र, उनका भी मंतव्य आगे भेज दिया था। लेकिन बसंत सोरेन हेम, बसंत सोरेन चुप्पी साधे हुए, हेमंत सोरेन लगातार ये कह रहे हैं कि अब राजभवन जो करता रहे करता रहेगा, लेकिन हम अपनी तरफ से काम करेंगे, हमारी तरफ से जो काम होंगे उससे किसी को दिक्कत नहीं होगी और वो काम जनता के लिए होंगे। उन्नीस सौ बत्तीस का मामला हो, खतियान का मामला हो, कोई भी मामला हो झारखंड में या फिर आपराधिक मामले हो, दुमका में जो घटना हुई थी, वो सारे मामले को देखते हुए हेमंत सोरेन कठोर फैसले ले रहे हैं और लगातार अपनी कार्रवाई को आगे बढ़ा रहे हैं, बैठकें कर रहे हैं और इस बीच वो ऐलान कर रहे हैं। राज्यपाल ramesh bais पर सबकी नजरें टिकी हुई हैं कि आने वाले वक्त में क्या कुछ यहाँ पर सियासत गरमाती है झारखंड की। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम बड़ी खबरों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।